घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि मधुमेह रोगी के लिए सबसे डेंजरस फ़ूड जिनके बारे में आज हम आपको बताए दे रहे हैं। दोस्तों, इन्हें खाने से बचें क्योंकि ये ऐसे खतरनाक व्यंजन हैं, खाने की चीज़ें हैं जो डायबिटीज़ को और ज़्यादा बढ़ा देती हैं, बीमार को और ज़्यादा बीमार कर देती हैं। तो आइए देखते हैं ऐसे ही आज चीज़ों के बारे में जिन्हें हमें बिल्कुल नहीं खाना चाहिए, या हम ये कह सकते हैं कि मधुमेह रोगी के लिए सबसे डेंजरस और सबसे खतरनाक फ़ूड यही है। दोस्तों, आधुनिक समय में डायबिटीज़ एक आम बीमारी बन गई है। पूरे संसार में या भारत में डायबिटीज़ रोगों की संख्या तेज़ी से बढ़ रही है। स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही मधुमेह का मुख्य कारण है, परंतु जीवन शैली में बदलाव तथा खान पान की आदतों में सुधार करके इस रोग को पूरी तरह नियंत्रित किया जा सकता है। बहुत से ऐसे आहार हैं जिनका सेवन मधुमेह में हानिकारक होता है, इसलिए मधुमेह रोगियों को पता होना चाहिए कि कौन से आहार उनके लिए स्वास्थ्यवर्धक हैं और कौन से नुकसान पहुंचा सकते हैं। दोस्तों, उनमें से नंबर एक है चॉकलेट, कैंडी और कुकीज़। मधुमेह रोगियों को चीनी और चीनी से बने खाद्य पदार्थों से परहेज करना चाहिए। ज़्यादा चीनी वाले आहार जैसे चॉकलेट, कैंडी और कुकीज़ में पोषक तत्व नहीं होते हैं और इनमें कार्बोहाइड्रेट की मात्रा कम होती है, जिससे यह ब्लड में शुगर के स्तर को बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा चीनी खाने से मोटापा भी बढ़ता है, जो कि डायबिटीज़ के लिए बेहद खतरनाक है। नंबर दो, सफ़ेद ब्रेड। सफ़ेद आटा खाने के बाद डाइजेस्ट होते वक्त चीनी की तरह काम करता है, इसलिए मधुमेह रोगियों को सफ़ेद ब्रेड खाने से परहेज करना चाहिए। सफ़ेद ब्रेड ब्लड में शुगर के स्तर को बढ़ा सकता है, जो कि मधुमेह रोगियों के लिए बहुत ज़्यादा घातक है। नंबर तीन है केक और पेस्ट्री। मधुमेह रोगियों को केक और पेस्ट्री भी नहीं खानी चाहिए, क्योंकि केक को बनाते वक्त सोडियम, चीनी आदि का प्रयोग किया जाता है, जो कि ब्लड में शुगर के लेवल को बढ़ाता है। यह इंसुलिन के फंक्शन को भी प्रभावित करता है। इसके अलावा केक और पेस्ट्री दिल की बीमारियों को भी बढ़ाता है। नंबर चार है डेयरी उत्पादक। मधुमेह रोगियों को डेयरी उत्पादक वस्तुएं नहीं खानी चाहिए। डेयरी उत्पादों में संतृप्त वसा होती है जो कि शरीर में कोलेस्ट्रॉल के स्तर को बढ़ाता है, इसमें इंसुलिन के स्तर को कम करता है। इसलिए डायबिटीज़ वाले पेशेंट को दूध, दही, पनीर आदि डेयरी प्रोडक्ट से बचना चाहिए। पाँच नंबर पर रहा है जंक फ़ूड। जंक फ़ूड का सेवन करने से मोटापा बढ़ता है। मधुमेह रोगियों को मोटापा नियंत्रित रखना चाहिए। जंक फ़ूड, फ्राइड आलू और फ्रेंच फ्राइज आदि नहीं खानी चाहिए। इसको खाने से शरीर में कोलेस्ट्रॉल का स्तर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और यह मोटापा, मोटापे का भी मेन कारण बनता है। नंबर छः है रेड मीट। रेड मीट में पाया जाने वाला जटिल प्रोटीन बहुत धीमी गति से पचता है और मेटाबॉलिज्म को धीमा कर देता है। इसके अलावा रेड मीट में पाया जाने वाला पॉलीफेनॉल्स नामक एक तत्व ब्लड में कोलेस्ट्रॉल के स्तर को बढ़ाता है, जिसमें इंसुलिन की प्रक्रिया प्रभावित होती है, उसकी गति धीमी हो जाती है। नंबर सात है स्टार्च युक्त सब्जियों और फल। डायबिटीज रोगियों को आलू, अरबी, कटहल, जिमीकंद, शकरकंद, चुकंदर जैसी सब्जियों और चीकू, केला, आम, अंगूर जैसे फलों को खाने से बिल्कुल बचना चाहिए, क्योंकि इसमें स्टार्च और कार्बोहाइड्रेट बहुत अधिक मात्रा में होता है, जो शुगर के स्तर को बढ़ा सकता है। नंबर आठ, रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट। डायबिटीज़ के कारण शरीर कार्बोहाइड्रेट को पचा नहीं पाता है, जिससे शुगर आपके शरीर में तेजी से जमा होने लगता है। इसलिए अगर आप diabetic, डायबिटीज़ वाले पेशेंट को डायबिटीज़ को नियंत्रण करना चाहते हैं तो दोस्तों सफ़ेद चावल, पास्ता, पॉपकॉर्न और वाइट फ्लोर से बचें, मैदा से बचें। इसके बाद आता है नौ नंबर पर ट्रांस फैट। डायबिटीज़ के रोगियों को ट्रांस फैट से दूर रहना चाहिए। ट्रांस फैट शरीर में प्रोटीन को ग्रहण करने की क्षमता को कम कर देता है। इससे शरीर में इंसुलिन की कमी होने लगती है और शरीर में ब्लड शुगर का स्तर बढ़ जाता है। नंबर दस, सॉफ्ट ड्रिंक। सॉफ्ट ड्रिंक में शुगर की मात्रा बहुत अधिक पाई जाती है, इसलिए इसके सेवन से ब्लड में शुगर को लेवल, शुगर के लेवल को बढ़ा देता है। डायबिटीज़ रोगियों को सॉफ्ट ड्रिंक से बिल्कुल दूर रहना चाहिए। इसके अलावा इसमें बहुत कैलोरी की मात्रा भी बहुत अधिक होती है।
जो डायबिटीज़ रोगियों के लिए खतरनाक साबित हो सकती है। नंबर ग्यारह, आर्टिफिशियल स्वीटनर, कृत्रिम स्वीटनर। बहुत से लोगों को लगता है कि डायबिटीज़ में आर्टिफिशियल स्वीटनर हानिकारक नहीं होता है, वह बहुत अच्छा विकल्प है मीठा खाने का। लेकिन विशेषज्ञों के अनुसार कृत्रिम मिठास मेटाबॉलिज्म मेटाबॉलिज्म सिस्टम को बहुत धीमा कर देता है और वसा के जमाव को बढ़ा देता है, जिससे डायबिटीज़ को खतरा लगभग 67 परसेंट तक और ज़्यादा बढ़ जाता है। दोस्तों, ये थे ऐसे खतरनाक फूड जो डायबिटीज़ वाले पेशेंट को, मधुमेह रोगी को बिल्कुल भी नहीं खाने चाहिए, उनसे हमेशा दूर रहना चाहिए, वरना बीमारी और भी ज़्यादा बढ़ सकती है। दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। हमारा यह वीडियो, हमारे यह उपाय यदि आपको अच्छे लगे हों तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हम जल्दी ही फिर लौटेंगे कुछ और नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।